नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Unacademy लाइव में। मेरी <clears throat> गुड इवनिंग सभी को। और दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक नए निबंध के टॉपिक पे अपने, जिसमें हम लोग discuss करेंगे अवसाद तथा आत्महत्या, बदलते सामाजिक मूल्यों के परिणाम। दोस्तों, ये काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक है। वर्तमान समय में जो आप सभी देख रहे हैं कि किस प्रकार से डिप्रेशन और सुसाइडल अटेम्प्ट्स जो है युवाओं में आ रहे हैं, और इस पर बहुत सारी रिपोर्ट्स भी हैं। और सिविल सेवा की तैयारी करने वाले बच्चों के अंदर भी बहुत सारी वर्तमान समय में आप देख सकते हैं मुखर्जी नगर में और आसपास के क्षेत्रों में, प्रयागराज में ये कई घटनाएँ देखी गई हैं। तो ये इसके लिए ज़िम्मेदार क्या है, किस तरीके से ये निबंध का हम लोग पूरा ये कोर्स देख रहे हैं, किस प्रकार से आप लोग इसको और अच्छे से तैयार कर सकते हो, इन सभी पर हम लोग डिटेल बात करेंगे दोस्तों। इनके प्रमुख आठ दस पॉइंट हैं, उनको हम लोग लिखेंगे। और दोस्तों आप सभी को मैं बता दूं कि अट्ठारह महत्वपूर्ण टॉपिक जो है यहाँ पर मैंने discuss किए हैं, जिससे संबंधित जो है दो हज़ार PCS मुख्य परीक्षा से संबंधित आपके निबंध जो है यहाँ से ज़रूर पूछे जाएंगे। इनकी इसके लिए मैंने एक सीरीज़ बनाई है, वो आप ज़रूर देख लें। ये सारे टॉपिक हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं। इनके अलावा जो है बहुत सारे टॉपिक मैंने फेसबुक, यूट्यूब पर डाले हैं Unacademy UPPSC चैनल पे, तो उसको आप लोग ज़रूर देखें। तो दोस्तों, हम लोग यहाँ पर बात करेंगे इसके प्रमुख मुद्दों पे क्या-क्या प्रस्तावना जो है दोस्तों, इसमें बहुत सामान्य से प्रस्तावना होगी। प्रस्तावना को मैं बोलता हूँ लगातार कि आप लोग अपनी प्रस्तावना लिखा करिए। अवसाद क्या है इसके बारे में, कि ये डिप्रेशन क्यों आते हैं, किन परिस्थितियों में उत्पन्न होते हैं, सामाजिक मूल्य क्या है, तो इन सभी पर हम लोग डिटेल बात करेंगे। और बड़ा ही इंटरेस्टिंग टॉपिक होने वाला है दोस्तों, आप सभी लोग इसको ज़रूर देखें ध्यान से। दोस्तों, आप अगर Unacademy पर नए जुड़े हो तो आप हमारी ढेर सारी फ्री क्लासेस होती हैं Unacademy लर्निंग ऐप पर डाउनलोड करके आप देख सकते हैं। इसके लिए आपको Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड करना होगा। गेट स्टार्टेड में जाएंगे आप, कॉन्टैक्ट डिटेल अपना यहाँ पर देंगे। UPPSC, UPSSSC जो आएंगे कैटेगरी में। मेरा नाम Dhananjay Singh है, आप मुझे फॉलो कर लीजिएगा, ABHIYANLIVE कोड आप हमारी यूज़ कर लीजिएगा, जिससे कि आप हमारी सभी फ्री क्लासेस थ्री थर्टी पर होती हैं, थ्री थर्टी और one forty five P M, ये दोनों आप जो है फ्री क्लासेस कर सकते हैं। एक में आंसर राइटिंग चल रही है, एक में जो है करंट अफेयर्स चल रहा है। तो ये डेली होती है दोस्तों। आप Unacademy के ढेर सारे एडवांटेज हैं दोस्तों। हमारे यहाँ दो प्रकार के कोर्सेज चलते हैं। Special Classes जो होती हैं पूरी तरीके से फ्री होती हैं, लेकिन ये अभी जो है स्ट्रक्चर्ड नहीं होती हैं। इसके लिए आपको प्लस क्लास ज्वाइन करना होगा अगर आप जो है स्ट्रक्चर्ड पूरा कंप्लीट तैयारी अपना करना चाहते हैं प्री कम मेंस का। तो यहाँ पर आपको लाइव क्लासेस मिलती हैं, रिकॉर्डेड भी मिलती हैं, अपॉर्चुनिटीज़ आपको मिलती है बेस्ट एजुकेटर से पढ़ने की, करस्पॉन्डेंस कोर्सेज, एकेडमिक कैलेंडर में पीडेगोगी स्ट्रक्चर क्लासेस मिलती हैं आपको, workshop, study session, master class, unlimited quizzes, study material PDF form में मिलते हैं, मल्टीपल लाइव डाउट क्लियरिंग सेशंस होते हैं दोस्तों। ये हमारी टेस्ट सीरीज चल रही है जिसमें स्कॉलरशिप आप जीत सकते हैं। जीएस पेपर वन टू थ्री फोर के लिए और हिंदी और एसए की टेस्ट है, ये बिल्कुल निःशुल्क है, आप ये दे सकते हैं। करंट के टेस्ट सीरीज चल रही है, R O R O high court की टेस्ट सीरीज चल रही है। ABHIYANLIVE कोड यूज़ करके आप हमारे जो बैच कोर्सेज चल रहे हैं उनको ज्वाइन कर सकते हैं। जैसे फिलोसफी ऑप्शनल में कराता हूँ, यहाँ पर आप जो है कंप्लीट फिलोसफी की तैयारी कर सकते हैं। गौरव सर जो है public administration, Amarnath sir Hindi, Mukesh sir sociology और आर के सूर्यवंशी सर जो है आपको हिस्ट्री कराते हैं। वन टू थ्री पेपर फोर के लिए कंप्लीट कोर्सेज चल रहे हैं, तो आप जो है <clears throat> प्लीज़ ये आप ज्वाइन कर लीजिए। हिंदी और एस्से के भी क्लासेस आपको ज़रूर देखने होंगे। प्लीज़ आप जो है अगर आपको ज्वाइन करना है तो ये देखिए हिंदी निबंध और इनके लिए अन्य Batches भी चल रहे हैं, अमरनाथ सर करा रहे हैं। आप जो है <clears throat> यहाँ पर इन सभी कोर्सेज़ के लिए एक ही Subscription होता है, एक Subscription आप ले लें। चौबीस महीने के Subscription पर अभी थ्री महीने का Subscription फ्री मिल रहा है और बारह महीने पर दो महीने का Subscription फ्री मिल रहा है। तेरह हज़ार छः सौ फीस होती है दो साल की। ABHIYANLIVE कोड अगर आप यूज़ करते हैं तो आपको मात्र बारह हज़ार दो सौ चालीस देने होते हैं और बारह महीने की फ़ीस नौ हज़ार तीन सौ पचास है। अगर आप ABHIYANLIVE कोड यूज़ करते हैं तो आपको आठ हज़ार चार सौ पंद्रह देनी होती है। ये सभी क्लासेज जो है आप यहाँ पर करेंगे Unacademy प्लस प्लेटफॉर्म पर अगर आप प्लस कोर्स ज्वाइन करते हैं। बीपीएससी UPPSC के लिए एक साथ ही आप कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं जिसकी फ़ीस दस हज़ार छः सौ बीस है। हमारा Unacademy चैनल है दोस्तों, इसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के बीच ज़रूर शेयर करें। खास करके निबंध की क्लासेज जो है UPPSC के लिए सभी मैं यहाँ पर कराता हूँ, आप सभी को पता ही होगा, लंबे समय से आप लोग अगर फॉलो कर रहे हैं तो ज़रूर देखिए। तो हम लोग बात करेंगे कि अवसाद तथा आत्महत्या बदलते सामाजिक मूल्यों के परिणाम हैं, तो इन पर आप लोग जो है ज़रूर <clears throat> ध्यान देंगे। तो आप जो है हाँ, आइए देखते हैं। पहला पॉइंट हमारा रहेगा प्रस्तावना, दूसरा पॉइंट रहेगा आपका अवसाद क्या है, तीसरा होगा कि सामाजिक मूल्य क्या है, चौथा होगा बदलते सामाजिक मूल्यों की अवसाद से क्या संबंध है, पांचवा होगा किस प्रकार मूल्य में परिवर्तन से अवसाद तथा आत्महत्या जैसे समस्या से निकला जा सकता है। हमारी जो आज देख रहे हैं कि बच्चों के अंदर जो है किस तरीके से नेगेटिविटी आदि जो है घिरी पड़ी है। छठे में इस दिशा में किन किन प्रयासों की आवश्यकता है, इससे पहले हम सरकारी और कुछ सुझाव देंगे, कुछ प्रयास हमारे जो चल रहे हैं उन प्रयासों के बारे में बात करेंगे, सरकार क्या-क्या कर रही है। मेंटल हेल्थ के लिए अभी आपने देखा है ढेर सारी एजेंसियाँ, सात पर सुझाव और आठ पर निष्कर्ष। दोस्तों ये पूरा निबंध जो है 800 प्लस शब्दों में है और आपको जब भी एग्ज़ाम में आप लिखेंगे तो UPPSC में 700 प्लस और आर ओ आर ओ में 600 प्लस आपको निबंध लिखते हैं, जो कि 800 से 900 शब्द पहुंच जाते हैं। अब डिपेंड करता है कि आप कैसी राइटिंग है आपकी, कितने फॉर्मेट में आप लिखते हैं, बड़े लिखते हैं, छोटा लिखते हैं, तो ये सारी, हालांकि अगर आप पूरा कंप्लीट करेंगे तो 900 शब्द हो जाते हैं। तो चलिए हम लोग बात करते हैं कि ग्लोबल बर्डन डिजीज़ की रिपोर्ट के अनुसार 2017 में भारत में 4.57 करोड़ लोग अवसाद जैसी समस्या से ग्रसित हैं, जबकि सात में से एक भारतीय मानसिक विकार से प्रभावित था। इन आंकड़ों से यह अनुमान लगाना आसान है कि अवसाद तथा अवसाद के कारण होने वाली मृत्यु युवा पीढ़ी के साथ साथ भारत के भविष्य को भी दीमक की तरह खा रहा है, जिसका मुख्य कारण पिछले दो दशक में तेजी से बदलते सामाजिक मूल्य हैं। अब देखिए सोशल वैल्यूज़ जो होते हैं, हम लोग एथिक्स में पढ़ते हैं दोस्तों कि मनुष्य, कोई भी व्यक्ति है, अगर वो ग्रो करता है अपने जीवन में तो बचपन में उसके माँ-बाप जो होते हैं पहले प्राथमिक टीचर होते हैं, वो जो सामाजिक मूल्य हमें मिलते हैं सबसे पहले हमारे माता-पिता से मिलते हैं। उसके बाद बच्चा जाता है स्कूल, ठीक है। अब ध्यान रखिए, ध्यान से जैसे सामाजिक मूल्यों की अगर हम सोपान सोपानीकरण करें तो पहले तो पेरेंट्स हैं, माता-पिता हैं, ये आपके पहले टीचर होते हैं जो सोशल वैल्यूज़ के बारे में आपको थोड़ा-थोड़ा बताते हैं कि किसको नमस्ते करना है, किससे क्या बोलना है, किन शब्दों का यूज़ करना है। उसके बाद जब ये बच्चा थोड़ा सा बड़ा होता है तो ये अपने किंडरगार्टन या अन्य जगह जो है स्कूल में जाएगा। स्कूल में उसका टीचर जो होता है, जो प्राइमरी लेवल पे उसको सोशल वैल्यूज़ अन्य चीज़ों के बारे में बताता है। उसके साथ ही साथ जब वो स्कूल जाने लगते हैं तो वो उसके फ्रेंड्स और प्लस पूरी सोसाइटी आगे उसको क्या करती है, गाइड करती है। तो ये हमारे सोशल वैल्यूज़ के प्रथम निर्धारक होते हैं जो हमें, हम में, तो ये किस प्रकार का हमारा ऑरा होगा, किस प्रकार के लोग हमसे घिरे हुए हैं, किस प्रकार के हमारी दोस्ती मित्रता है और किस सोसाइटी में हम रहते हैं, ये बहुत सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं। तो भारत जैसे एक डाइवर्सिफाइड कंट्रीज़ में आप देखते हैं कि भारत एक बहुत ही मूल्यपरक देशों में से एक माना जाता है, जिसकी सामाजिक वैल्यू बहुत ही ज़्यादा प्राचीन है और बहुत ही ज़्यादा वर्तमान समय में प्रासंगिक है, जिसमें बचपन से लेकर के और बुजुर्ग जब तक आप होंगे तब तक कुछ न कुछ सोसाइटी हमें शिक्षा देती रहती है। समय समय पर हमारे गार्जियन, हमारे दोस्त, हमारे माता पिता, हमारे भाई बहन हमें कहीं ना कहीं कुछ न कुछ गाइड करते हैं। तो पहले हम समझते हैं कि सामाजिक मूल्य क्या है और भारत के सामाजिक मूल्य ज़रूरी ना हो कि अमेरिका के सामाजिक मूल्य से मैच करें, तो विभिन्न समाजों में अपना एक अलग मूल्य होता है, लेकिन कुछ ऐसे आदर्श होते हैं जो सभी समाजों में आदर्श माने जाते हैं।
तो आइए हम देख लेते हैं एक सामाजिक वैल्यू की जो जो सोशल वैल्यू है उसकी परिभाषा क्या होनी चाहिए। तो दोस्तों मैं यहाँ पर आपको हेडिंग और इसमें कराता हूँ, आपको निबंध सिर्फ पैराग्राफ में लिखना है। तो मैं ये बातें बार बार बताता हूँ कि आपको सिर्फ पैराग्राफ में निबंध लिखना है। ये आपको याद करने के पर्पज़ से मैं आपको चीज़ें बताता हूँ और इसके लिए मैंने बहुत सारे वीडियोस डाले हुए हैं, आप चाहें तो उसको पूरा कंप्लीट प्लेलिस्ट देख करके यहीं से निबंध सीख सकते हैं। और अगर आपको एग्ज़ाम देना है या आपको निबंध लेखन में महारत हासिल करना है तो वन मंथ का Subscription आप लोग ले लीजिए। वन मंथ का Unacademy का Subscription आप ले लीजिए, वहाँ पर हमारे ढेर सारे वीडियोज़, लेक्चर, लाइव क्लासेस सभी मिलेंगे। वन मंथ Unacademy Subscription ले लीजिए जिसकी कॉस्ट जो है चौदह सौ के आसपास पड़ती है, ठीक है। तो यहाँ से आप जो है हमारे कोर्स में एक्सेस कर लेंगे, कॉपी भी आपकी चेक होगी, ढेर सारे आपको 95 प्लस निबंध भी आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। तो चलिए देखते हैं सामाजिक वैल्यू क्या है, सामाजिक मूल्य क्या है। सामाजिक मूल्य वे आदर्श हैं जो सामाजिक जीवन के आचरण में अभिव्यक्त होते हैं। वुड्स के अनुसार, समाजशास्त्री हैं ये, मूल्य दैनिक जीवन में व्यवहार को नियंत्रित करने का एक सिद्धांत है। मूल्य न केवल मानव व्यवहार को शिक्षा प्रदान करते हैं, अपितु अपने आप में आदर्श एवं उद्देश्य परक भी हैं। जहाँ मूल्य होता है वहाँ न केवल यह देखा जाता है कि क्या चीज़ होनी चाहिए, बल्कि यह भी देखा जाता है कि क्या सही और क्या गलत है, ठीक है। तो जैसे कि हम देखते हैं ईमानदारी, सच्चाई, ये सभी जो है हमारे लगभग सभी समाजों में कुछ ऐसी चीज़ें हैं, इंटीग्रिटी है, ये सभी सामाजिक मूल्यों के रूप में देखे जाते हैं। अब हम बात करेंगे कि अवसाद क्या है, what is depression. अवसाद से तात्पर्य ऐसे मानसिक विकार से है जिसमें व्यक्ति अकेलापन, उदास आदि, उदासी आदि महसूस करता है। व्यक्ति की मानसिक स्थिति शून्य पर पहुंच जाती है। वह सदैव चिड़चिड़ा, हताश, निराश महसूस करता है तथा छोटी से छोटी समस्या भी उसे बहुत बड़ी लगने लगती है। अभी देखिए, हम बात करें रिगार्डिंग UPPSC, UPSC और एसएससी, जो भी गवर्नमेंट जॉब के एस्पिरेंट हैं, उन सभी के लिए मैं एक छोटा सा संदेश देना चाह रहा हूँ कि दोस्तों लाइफ में हमारा एग्ज़ाम जो है ना सिर्फ एक पॉइंट है, ठीक है, वो लाइफ का एक बहुत बड़ा हिस्सा नहीं है। एग्ज़ाम जो होते हैं या लाइफ हमेशा एग्ज़ाम लेती रहती है, आपकी जनरल लाइफ में भी आप, आप देखेंगे तो अभी आपको क्या मान के चलना है कि हमारी उम्र कम होती है, हम इसको सब कुछ मान लेते हैं कि हमारा सिलेक्शन नहीं हुआ तो हम जो है बहुत आ, कम, मतलब कि सोसाइटी में हमारी वैल्यू कम हो जाएगी, हम बहुत मिनिमम I Q के माने जाएंगे, ऐसा कुछ नहीं है। अगर आप एग्ज़ाम में फेल होते हो, ठीक है, तो फिर से प्रयास करिए, फिर से फेल होते हो तो फिर से प्रयास करिए, प्रयास करते रहिए। प्रयास करने के दौरान आपके अंदर एंग्जाइटी जो होता है ना, डिप्रेशन, ये नॉमिनल लेवल पर आता रहेगा, ठीक है। जब रिजल्ट आएगा तो बहुत बुरा लगेगा, लेकिन उससे कुछ ही देर बाद आप दोस्तों के साथ होगे तो अच्छा लगेगा। तो इससे बचना है आपको कि डिप्रेशन में लगातार आप ना चले जाएं, जिससे कि देखिए वर्तमान समय में परीक्षाएं बहुत लेट हो रही हैं, पेपर आउट हो रहे हैं और ये सारी समस्याएं हैं, इसमें डिप्रेशन में जाने की संभावना और भी बढ़ जाती है। सामाजिक दबाव हमारे ऊपर इतना ज़्यादा है कि हमने इसको प्रेस्टीज की वेल, वेल वो बना ली है कि प्रेस्टीज ये हमारा इस एग्ज़ाम से जुड़ा हुआ है। देखिए एग्ज़ाम क्या होता है कि आप तैयारी कर रहे हैं, उस दिशा में हो सकता है कि आपकी तैयारी सटीक ना हो पाई हो तो एग्ज़ाम आपका नहीं निकलेगा। अगर आप इस एग्ज़ाम के दौर में कुछ दिन असफल हो जाते हो तो ज़रूरी नहीं आप जीवन में असफल हो। बहुत सारे काम हैं जीवन में, बहुत सारे काम कर सकते हैं आप। अपनी कुछ स्किल पे भी लगातार काम करते रहिए, अपने इंटरेस्ट पे, स्किल पे, हॉबी पे, जिससे कि आपके अंदर नेगेटिविटी जैसी चीज़ें ना आए। अर्निंग के सोर्स पहले इकट्ठा कर दिए, चूँकि आपको पता है गवर्नमेंट एग्जाम में सिलेक्शन का रेशियो जो वन परसेंट है, तो 99% लोग रिजेक्ट होंगे। इस रिजेक्शन को एक्सेप्ट करिए, जब तक काम करिए ढंग से करिए, टाइमलाइन बना लीजिए। दो से तीन साल किसी भी एग्ज़ाम के लिए बहुत ज़्यादा होता है। मैक्सिमम आप मान लीजिए प्री मेंस इंटरव्यू के चक्कर में फंसे हुए हैं तो चार साल, चार साल से ज़्यादा आप इस फील्ड में मत दीजिए, आप कोई और काम करिए और उसके साथ साथ जो है एग्ज़ाम देते रहिए। समस्या तब आती है जब आप जो है इसको अपना प्रेस्टीज का विषय बना लेते हो, अपने ईगो का विषय बना लेते हो और इसी में अपनी जो है आठ से दस साल अपना बर्बाद कर देते हो, ठीक है। ये बहुत मूल्यवान समय है दोस्तों, ये दोबारा आपको नहीं मिलेगा। इसको लाइफ को हमें एंजॉय करना है और 20 से 30 वर्ष की जो उम्र होती है दोस्तों, ये बड़ी ही प्रोडक्टिव होती है किसी भी फील्ड में। इसको यूं ही आप बर्बाद ना करें। क्रिएटिविटी आप अपने अंदर रखें लगातार, कोई ना कोई हॉबी, कोई ना कोई ऐसा कोर्स, कोई ना कोई ऐसी स्किल आपके अंदर होनी चाहिए जिससे जॉब सिक्योरिटी ना हो। अब जॉब का मतलब केवल गवर्नमेंट जॉब नहीं होता है, आप अपने अंदर स्किल रखेंगे तो बहुत सारी जॉब्स हैं, हम अब इस पर कभी कभी और बात करेंगे। लेकिन डिप्रेशन का सबसे बड़ा कारण क्या है कि हम समस्याओं को बहुत दिल से लगा लेते हैं और उनको अपने जीवन का बहुत प्रमुख अंग मान लेते हैं, जबकि वो जीवन का बहुत छोटा सा हिस्सा होता है और वो उसको बीत जाने के बाद जब किसी और फील्ड में जाएंगे या इसी फील्ड में कुछ अच्छा करेंगे तो आपको वो फेज़ बड़ा अच्छा लगेगा।
तो नकारात्मकता, डिप्रेशन, एंग्जाइटी छोटे लेवल पर सभी के अंदर आती है और ये नॉमिनल है, ये नॉर्मल है। इसको कभी भी अपने प्रेस्टीज का इशू नहीं बनाना चाहिए जिससे हम कोई बड़ा कदम उठा लें, अपने आप को हानि पहुंचा लें। तो ये सारी चीज़ें बड़ा ही बड़ी ही बेकार होती हैं। आपके ऊपर जो लोग डिपेंडेंट होते हैं, बहुत सारे लोग आपको आदर्श मानते हैं। आपको लगता होगा कि आपको कोई आदर्श नहीं मानता होगा, लेकिन बहुत सारे बच्चे हैं, बहुत सारे गाँव के आपके बच्चे होंगे, बहुत सारे आपके रिलेटिव फैमिली के बच्चे होंगे जो आप इस पोजीशन सब पर आए हो, आपने इकोनॉमी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी सब कुछ बहुत अच्छे से पढ़ा है, तो आप जीवन के किसी भी फील्ड में जाओगे बहुत ही अच्छा करोगे। तो आप एक अच्छे नागरिक बनने के लिए कंपटीशन की तैयारी करनी चाहिए। और सफलता असफलता, देखिए वन परसेंट सिलेक्शन का रेशियो है तो जाहिर सी बात है कि यहाँ रिजेक्शन बहुत ज़्यादा है, तो इसके लिए पहले से तैयार होकर के आइए। चलिए, अवसाद या डिप्रेशन किन किन कारणों से होता है तो इसके बारे में हम थोड़ा सा बात कर लें। एक तो ये हो गया आपका प्रेस्टीज का इशू, दूसरा है कि बहुत सारी जो है कंज्यूमरिज्म जो हमारा भौतिकवाद बढ़ रहा है उस पर भी हम लोग देखेंगे किस प्रकार से हम लोगों ने पद और प्रतिष्ठा को बहुत बड़ा मुद्दा बना दिया है, साथ में साथ पैसे को बहुत बड़ा इशू बना दिया है। तो चलिए हम लोग बात करेंगे इनके कारण क्या होते हैं। पहले इनके कारणों को समझेंगे। तो जैविक, आनुवांशिक, मनोसामाजिक, जैव रासायनिक असंतुलन के कारण अवसाद हो सकता है। ये तो हो सकता है कि मान लीजिए कि आप मनोवैज्ञानिक रूप से या आपके अंदर कुछ कमियां हैं, बीमारी है, तो उसकी वजह से आप भी अवसाद में जा सकते हैं। जैसे जैसे भौतिकवादी संस्कृति बढ़ रही है वैसे वैसे दिखावे की संस्कृति में भी वृद्धि हो रही है। तो आप देख रहे हैं कि जो हमारा जो शहरीकरण है, शहरों में जो हमारा लिविंग स्टैंडर्ड है, रहने का जो स्तर है, उसमें हम क्या करते हैं दोस्तों कि बहुत बड़ी बड़ी गलतियां करते हैं। हमारे जो इनकम लेवल है वो बहुत कम होता है। हम दिखावे के चक्कर में बड़ी गाड़ी, बड़े घर और ये सारी चीज़ों का सपना देखते रहते हैं। देखिए, ज़रूर देखिए, लेकिन अपने जो पॉकेट है ना उसी के हिसाब से, अपने चादर के हिसाब से ही पैर फैलाइए। और उससे जो है नकारात्मकता, देखिए कुछ भी करिए आप जीवन में, उसके प्रति नकारात्मकता आपके अंदर नहीं होनी चाहिए। भौतिकवादी संस्कृति ने आपने देखा है कि जो दिखावे की संस्कृति है उसमें वृद्धि हो रही है, जिसके चलते जगह जगह प्रतिस्पर्धा, competition in a positive manner, आपको हमेशा जो है कंपटीशन को एक पॉजिटिव मैनर में लेना चाहिए। अगर आपका कोई कॉम्पिटिटर आपसे आगे जा रहा है तो उसके पीछे कोई ना कोई रीज़न होगा। और जो इस प्रतिस्पर्धा में खुद को विफल या कमतर अनुभव करता है वह अवसाद का शिकार हो जाता है। हो सकता है कि आप एक प्रॉपर दिन या किसी साल जो है प्रतिस्पर्धा में पीछे हो, लेकिन आपकी लंबी तैयारी के बाद आपको पता चलेगा कि आप जो है बहुत आगे हो। साथ ही लोगों में संघर्ष करने का जज्बा और आपसी सामंजस्य की भावना घटी है।
असहनशीलता और व्यक्तिवादिता बढ़ी है, अपने आप को, मैं को जो है बहुत ज़्यादा हम लोगों ने बढ़ा लिया है। नतीजतन क्या होता है, व्यक्ति समाज से कटा हुआ अनुभव करता है, अकेलेपन का शिकार हो जाता है और यही अकेलापन उसे आत्महत्या के जैसे कठोर कदम उठाने में बाध्य करता है। दोस्तों आप देखिए, जब भी प्रिपरेशन में रहिए या कोई और भी काम कर रहे हैं आप, शादी विवाह हो गई है आपकी, आपके पास इनकम के सोर्सेज कम हैं, तो आप जो है कम से कम अपने दोस्तों, अपने परिवार, अपने पति पत्नी जो भी हों आपके, आप उनसे जो है बातचीत करिए, अपनी समस्याओं को रखिए। देखिए हर समस्या का समाधान है। मैं हमेशा लगातार कहता रहता हूँ कि अगर आपके पास समस्याएँ ज़्यादा हैं तो आप उतने ही रिच हो। रिच इन द सेंस, समस्याओं के समाधान अगर आप दिन प्रतिदिन कर रहे हो तो आप जीवन में सफलता की मैक्सिमम जो होती है ना ऊंचाई पर जो लोग पहुँचे हैं वो लोग पिछले अपने जीवन में बहुत बड़ी जगह नहीं थे और बहुत बड़ी जगह पहुँचे तो उन्होंने बहुत कुछ खोया है और बहुत सारा धैर्य, बहुत सारी चीज़ें जो है हमें सिखाती रहती हैं। तो जीवन में अवसाद एक बड़ा कारण है जो है शिक्षा प्रणाली का दोषपूर्ण होना भी है, वरना शिक्षा तो असमानता, शोषण, अन्याय से लड़ना सिखाती है। प्राथमिक शिक्षा से उच्च शिक्षा तक सभी पाठ्यक्रम जीवन में सकारात्मक सोच, संघर्ष करने और कभी न हारने की प्रेरणा देते हैं। अभी हमें देखिए बचपन से ही हमें हमारे एक तो टीचिंग मेथडोलॉजी, टीचर्स की बहुत सारी गड़बड़ है। हमारे प्लेटफॉर्म पर भी कुछ लोग बड़े नेगेटिव लोग हैं। टीचर्स के अंदर सबसे बड़ी समस्या क्या है कि वो इंटेलिजेंस, ठीक है, या मेहनत को एक दूसरे से कंपेयर करते हैं। जैसे ए कभी बी नहीं हो सकता, हो सकता है क्या? बी की अपनी वैल्यू है और ए की अलग अपनी वैल्यू है। वैसे ही हर व्यक्ति की अपनी एक कंडीशनिंग है, अपना एक स्टेटस है, अपना एक स्तर है, मानसिक स्तर है, सामाजिक स्तर है। अब इनको इससे कंपेयर जो है, कंपेयर हमें बचपन से ही कंपेयर किया जाता है कि फलनवा का लड़का ऐसा कर गया, शर्मा जी का लौंडा ये कर गया, तुम ऐसे ही हो वैसे ही हो। धीरे धीरे जो है हम कंपेयर की जो असमानता की जो भावना होती है वो हमारे अंदर घरे आकर आती है, और जो कि ये सबसे बड़ी फैलेसी कहाँ की है, शिक्षा की। जो हम एजुकेशन दे रहे हैं, आप मेरे कभी भी मेरे क्लास में आइए, कोई भी बच्चा हो जो आज नया जुड़ा हो या काफ़ी साल पुराना हो, कभी भी डीमोटिवेटेड नहीं रहेगा। देखिए ये जो सिस्टम है एजुकेशन, एजुकेशन का मतलब शिक्षित होना नहीं है, एजुकेशन का मतलब साक्षर होना नहीं है, शिक्षित होना है। अब लोग साक्षर होकर के कुछ नॉलेज रख करके, नॉलेज का अगर आप यूटिलाइजेशन नहीं कर रहे हैं, आप उसका एप्लीकेशन नहीं कर रहे हैं, कहीं उसका इम्प्लीमेंटेशन नहीं कर रहे हैं, तो ये समस्याएँ क्रिएट करता है। तो जो हम सोशल वैल्यूज़, जो हम चीज़ें सीख रहे हैं, उसको अपने जीवन में भी उतारें और अपने से कभी भी किसी और की तुलना न करें। एक बड़ा कारण अपने समाज में यह भी है कि सबसे बड़ा रोग क्या कहेंगे लोग, हमारे मन में इस गहरी, इसने, इसने गहरी परत परते न जाने कितने मनोविकारों को जन्म दिया है। अपना जीवन साथी, अपनी आजीविका, करियर अपनी पसंद से न चुन पाना एक बड़ा कारण है। तनाव व खुद का जो आगे चलकर अवसाद का रूप ले लेता है। दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा, थोड़ा सा इस बिंदु से हट कर है, दर्शन शास्त्र जिनका सब्जेक्ट होगा वो लोग पढ़ते होंगे। इसमें एक अस्तित्ववादी दार्शनिक है सार्त्र, ठीक है, मैं कई बार ये कहानी बता चुका हूँ, और जो लोग भी अस्तित्ववादी दार्शनिक हैं सार्त्र, ठीक है, वे कहते हैं कि मनुष्य स्वतंत्र होने के लिए अभिशप्त है। ध्यान से सुनिएगा, मनुष्य स्वतंत्र होने के लिए अभिशप्त है, यानी कि इसका क्या अर्थ हुआ? मतलब आप जीवन में जो भी निर्णय ले रहे हैं, तो अब आप जो भी निर्णय ले रहे हैं वो किससे संबंधित है? वो आपसे संबंधित है और वो निर्णय आपने लिया है। आप सिविल सेवा की तैयारी कर रहे हैं, सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं, आपके मम्मी पापा के कहने पे, आपके दोस्तों के कहने पे, या कोई सेलेक्ट हो गया बगल में पड़ोसी उसके कहने पे नहीं। आपके पास हमेशा क्या होता है, एक ना होती है। अगर किसी भी टॉपिक पर, किसी भी मुद्दे पर आपने ना नहीं कहा तो ना न कहने का अर्थ आपकी हाँ है। तो आपने जीवन में कोई भी निर्णय लिया है, अपनी शादी का, अपने आसपास जो भी आपने काम किया, आप बीए किया, बीएससी किया, आपने बीटेक किया, एमटेक किया, पीएचडी कर रहे हैं, फिर सब कुछ छोड़ के सिविल सेवा की तैयारी में आए हैं, तो ये सिर्फ आपका निर्णय है, उसके लिए कोई भी जिम्मेदार और नहीं है। तो हमेशा ध्यान रखिएगा कि मनुष्य जीवन में कोई भी निर्णय लेता है वह उसका खुद का निर्णय है। सार्त्र कहते हैं कि मनुष्य स्वतंत्र होने के लिए अभिशप्त है, मतलब कि man is cursed to be be free, मतलब कि उसको श्राप है, वह कोई भी निर्णय दुनिया में लेगा वह। लेकिन उसके बाद की जो कहानी है वो सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग है दोस्तों, कि जहां पर स्वतंत्रता आई वहीं पर आ जाता है रिस्पॉन्सिबिलिटी, उत्तरदायित्व। अगर आपने कोई काम लिया है और उसमें आप असफल हैं तो इसके जिम्मेदार आप स्वयं हैं। जहां स्वतंत्रता आती है वहीं आता है उत्तरदायित्व, रिस्पॉन्सिबिलिटी। और उसके लिए ना तो आपके पड़ोसी जिम्मेदार हैं, ना तो आपके माँ-बाप जिम्मेदार हैं, ना तो कोचिंग वाले जिम्मेदार, जिम्मेदार हैं। आपके लिए जिम्मेदार आप स्वयं हैं, क्योंकि आपने निर्णय लिया था कि आप सिविल सेवा की तैयारी करेंगे और आपने तैयारी अच्छे से नहीं की, तो इसके फेल्योर के भी जिम्मेदार आप ही हैं। और आप ही हैं तो निर्णय ये नहीं है कि आप जो है अपने आप में इम्प्रूव नहीं कर सकते, आपके पास इम्प्रूव के बहुत सारे तरीके हैं।
तो हम क्या करते हैं, अपनी असफलता का ठेकरा जो है किसी अन्य पर फोड़ने की आदत होती है कि फलनवा की वजह से हम नहीं हुए, मम्मी पापा ने पैसा दे दिया होता तो हम बड़ी कोचिंग ज्वाइन कर लेते तो नहीं होते। क्या कोचिंग ज्वाइन करने से सिलेक्शन होता है? आप समझ लीजिए कोचिंग सिर्फ आपको आपके टाइम टेबल बनाने में, आपको कुछ चीज़ें समझ में नहीं आ रही है उसको गाइड करने में, मैं आपको एक एक चीज़ बता देता हूँ। मेरी दो क्लास करिए, उसके बाद खुद सेल्फ स्टडी करिए और आपका सिलेक्शन पक्का होगा। लेकिन आप टाइम बुक फॉलो नहीं करते, आप जो है कंटिन्यू रिवीजन नहीं करते, आप जो है कंटिन्यू जो है पढ़ाई नहीं करते, तो ये समस्या है आपकी और उसके लिए उत्तरदायी आप हैं। और जब उत्तरदायित्व तो जब आप लेंगे तब वहीं पर आता है आपके मनुष्य बनने का प्रमुख उद्देश्य। अब जब स्वतंत्र हैं आप तो स्वतंत्रता का ठीकरा भी, यानी कि सफलता असफलता का ठीकरा भी आप पे ही फूटेगा। तो आपको एक तो स्वतंत्र होकर के निर्णय लेना है, कब तक तैयारी करनी है, क्या करनी है, इन सबके जो है फैसले आपको खुद करने हैं। तो अब आगे हम देखेंगे कि अवसाद तथा सामाजिक मूल्य का संबंध क्या है। अवसाद तथा सामाजिक मूल्यों का संबंध भारतीय समाज में संयुक्त परिवार की प्रथा रही है। घर के छोटे सदस्यों ने हमेशा ही घर के रीति रिवाज तौर तरीके का पालन किया है। घर में सभी बड़े फैसले घर के मुखिया द्वारा लिए जाते हैं। ऐसे में सुख हो या दुख, परिवार के सदस्य समान रूप से एक दूसरे से बांटते हैं। बड़ी से बड़ी विपत्ति में भी व्यक्ति कभी अकेला नहीं पड़ता था, उसके पीछे पूरा परिवार खड़ा होता था। आज हम लोग जो हमारा शहरीकरण हो गया है, हमारा अर्बनाइजेशन की जो, का जो अर्बन कल्चर हो गया है, उसमें हम क्या है न्यूक्लियर फैमिली की तरफ बढ़ते जा रहे हैं। इसमें सबसे बड़ी समस्या आ रही है कि आपके पास छोटी सी समस्या आ जाए तो हम परेशान हो जाते हैं, अवाक हो जाते हैं। और गांव में आप देखते हैं कि इतनी बड़ी बड़ी विपत्तियां आने के बाद भी लोग एक दूसरे के साथ खड़े रहते हैं। तो ग्रामीण परिवेश में जो हमारा पुरातन समाज था वो क्या करता था, वह एक दूसरे के कोऑपरेशन से जीवित था, चाहे वो किसी जाति के हों, किसी धर्म के हों। गांव की एक अपनी अपनी जो है अपनी सामाजिक वैल्यू होती है, वैसे ही परिवार की एक सामाजिक वैल्यू होती है जो ज्वाइंट फैमिली कल्चर में देखा जाता था। उसमें मुखिया, छोटे बड़े और अपने समकक्ष लोगों का अलग-अलग अधिकार होते थे और कभी भी डिप्रेशन, अवसाद जैसी चीज़ें हमारे आसपास भी नहीं भटकती थी। परंतु आधुनिकता के भंवर में फंसते भारतीय समाज में पिछले दो दशकों में इसके से एकल परिवार की प्रथा का लिव इन रिलेशनशिप आदि ऐसे मूल्यों का विकास हुआ है जिसने रिश्तों के मायने बदल रख, रख दिए हैं। दोस्तों अभी जो है बहुत सारे हमारे प्रथाओं पर, खास करके मैं हिंदू धर्म पे बोल रहा हूँ कि हमारी प्रथाओं को मजाक बनाया जाता है।
हमने हमारे यहाँ एक रिश्तेदार थे, वो आए थे एक शादी के लिए हमारे एक रिलेटिव के। वो बोल रहे थे कि सिर्फ हमारे पास दिल्ली में हम लोग रहते हैं, सिर्फ एक दिन क्या हमारे पास समय है, एक दिन में बरच्छा भी होगा, उसी दिन तिलक भी होगी, उसी दिन शादी भी होगी। ठीक है, कुछ मॉडर्न ख्यालात के थे, एम बी बी एस वगैरह किया था उन्होंने। तो मैंने <clears throat> उनको एक चीज़ समझाई कि आपको क्या लगता है कि शादी करना आपके लिए काम है, ठीक है, लड़की वाले थे, तो आपको आपके लिए एक काम है, ठीक है, और हमारे यहाँ एक पूरा जो है ना रिवाज है, रिवाज। अच्छा ये बताइए कि शादी जो है, शादियाँ जो है, जो आप देखते हैं अरेंज मैरिजेज हैं, ऐसा मैं नहीं कह रहा हूँ कि अरेंज मैरिजेज टूटते नहीं हैं, लेकिन अरेंज मैरिजेज में और <clears throat> जो लिव इन रिलेशनशिप और जो लव मैरिजेज हो रहे हैं उसमें कितना बड़ा अंतर है। जब एक लड़का एक लड़की से शादी करता है तो उसके साथ उसका पूरा परिवार, उसका पूरा खानदान, उसका पूरा गांव, उसका पूरा समाज, जब आप एक एक लोगों को जोड़ोगे तो हमारे यहाँ कई सारे फंक्शन होते हैं, जितने भी फंक्शन हैं, कहीं मामा की ज़रूरत है, कहीं फूफा की ज़रूरत है, कहीं जो है चाचा की ज़रूरत है, तो इन सबको इन्वॉल्व करने का जो ये कंडीशन है ना शादी, ये एक बड़ा ही बेहतरीन पर्व है। अगर आप इस प्रथा से नहीं गुजर पा रहे हैं तो अपने रिश्तेदारों को, अपने लोगों को आप यूनाइट नहीं कर पा रहे हैं। और ये शादी जो है तब तक जो है सफल नहीं मानी जाएगी जब तक उसके साक्षात्कार जो है ज़्यादा से ज़्यादा लोग हों। ये होता क्या है, शादी के बाद तुरंत जो है मनमुटाव होता है पति पत्नी में, कोई भी हो, किसी भी इस लेवल पे हो, तो उसके अंदर एक सामाजिक डर होता है, उसके अंदर एक पारिवारिक डर होता है कि फलाना चाचा क्या कहेंगे, फलाना बुआ क्या सोचेंगी। तो उसको लेकर के क्या होता है कि चीज़ें जो है लॉन्ग टर्म चलती हैं। तो ये जो हमारे सोशल वैल्यूज़ हैं, उनको, हमारे जो ट्रेडिशंस हैं, इन पर मेमे बनाना और इस पे जो है कमेंट करना बहुत आसान है, लेकिन इसको फील करना, इसको समझना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। ये हमें क्या करता है, एक जगह जोड़ता है, जिससे हमारी ये जो संस्कृति है आज तक इतनी, इस पर लाखों मतलब समझ लीजिए कि हमले हुए हैं, कम से कम हज़ारों सालों से यहाँ पर जो है आताताई आते रहे। आज भी भारत वैसा ही, आज भी लोग यहाँ पर जो है अपने पुरातन जीवन में जीते हैं, उसी प्रकार से शादी विवाह, उसी प्रकार से पारिवारिक जो कर्मकांड होते हैं वो करते आ रहे हैं, चाहे किसी धर्म के हों, किसी जाति से हों। तो ये ये चीज़ें हमें क्या करती हैं, बहुत स्ट्रांग बनाती हैं। तो हमें क्या करना चाहिए कि जो नई, जो हम पश्चिमीकरण की तरफ जा रहे हैं, करिए आप पश्चिमीकरण की तरह काम करिए, लेकिन अपनी जो मूल भावनाएँ हैं, मूल जो कल्चर है, उसको कभी भी छोड़ना नहीं चाहिए। व्यक्ति दिन भर कार्यालय पर काम करके थका घर पर आ जा, आए तो घर पर उसे अपना दुख बांटने वाला कोई नहीं मिलता है। आप जा रहे हैं, मेट्रो सिटी में हैं, गवर्नमेंट जॉब में हैं, गवर्नमेंट जॉब के बाद तो और समस्याएँ आती हैं कि आप जो है उन्हीं लोगों के बीच रहेंगे जो आपके लेवल के हैं, जबकि आपको अपना लेवल पता है कि आप ग्रामीण परिवेश से हैं, आपके दोस्त मित्र जो वैसे थे वैसे ही मिलेंगे आपको। लेकिन जब आप सिलेक्शन ले लेते हैं तो एक एलिटिज्म जो आपके अंदर आ जाता है कि हम भी बड़े, अब तो बड़े आदमी हो गए। जैसे ही आप बड़े आदमी हुई वैसे ही आपका करियर, आपका जीवन जो है तनाव में गुजर गुजरने लगेगा। बहुत सारे लोग हैं सिलेक्शन के बाद जो है कट जाते हैं सोसाइटी से, लेकिन उसके बाद उनका व्यक्तिगत जीवन आप देखिए तो वो किसी जाहिल गंवार से भी बुरा स्तर पे वो लोग जी रहे हैं। उनके पास बैठने वाले दो लोग नहीं हैं। मैं गारंटीड बोल रहा हूँ, बहुत सारे लोग होंगे, सफल भी होंगे। ये मेरी वीडियो देख के आप समझ जाएंगे कि जीवन में सफल वही है जिन्होंने संबंधों पे काम किया है, जिन्होंने समाज पे काम किया है, जिन्होंने अपने और लोगों के दर्द जाने हैं, एक दूसरे से जो संबंध बनाया है उसको परिपक्वता रखी है। ऐसे में किसी भी बुरी परिस्थिति जैसे रिश्तों में असफलता, नौकरी में असफलता, पढ़ाई में असफलता, किसी से कोई विवाद या अन्य समस्या को व्यक्ति स्वयं को अकेला पाता है। न तो न तो किसी बड़े बुजुर्ग का अनुभव उसे मिल पाता है और न ही किसी मित्र की सलाह मिल पाती है। तो इसीलिए जीवन के आप किसी भी पड़ाव में हों, आप स्टूडेंट हों, आप अधिकारी हों, आप माँ बाप हों, आप अच्छे मतलब स्टूडेंट किसी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हों, आप हमेशा जो है जो आपके प्रियजन होते हैं ना, प्रियजन कौन होता है? जो आपको मज़ा लेता है, वो दोस्त जो आपके हर दुख सुख में खड़ा रहता है, उन सबको आप कभी भी भूल नहीं सकते, चाहे आप कितने भी बड़े व्यक्ति बन जाएं। अगर आप उन्हें भूलते हो तो आपके लिए समस्याएं जटिल होती जाएंगी, आपका जीवन जो है बहुत कठिन होता जाएगा। एकाकीपन के इस माहौल में व्यक्ति अपनी समस्या को इस कदर बढ़ा लेता है कि वह समाधान के बारे में न सोचकर केवल तनाव, हताशा, निराशा से घिर जाता है। यही तनाव व्यक्ति को धीरे धीरे अवसाद को जन्म देता है और कभी-कभी कोई छोटी सी दुर्घटना भी उस पर उद्दीपक का काम करती है, यानी स्टिमुलेट कर देती है और व्यक्ति आत्महत्या जैसे कदम उठा लेता है। तो दोस्तों, इसके लिए मैं एक सिंपल सी बात कहूँगा कि आप जैसे जीवन में हैं, जैसे ही आप सफलता की सीढ़ी पाएँ, वैसे ही विनम्र हो जाएं, वैसे ही अपने जो जो आपकी थोड़ी सी भी हेल्प किया है ना लाइफ में कभी भी, तो उसको एकदम कभी मत भूलिए। आप समझ रहे हैं ना कि आप जब संघर्ष के जीवन जीते जी रहे थे तो आपकी अगर कोई रत्ती भर भी मदद किया ना तो वो करोड़ों की मदद है, तो उसको मत भूलिए। और जो लोग अभी संघर्ष कर रहे हैं तो संघर्ष करना तो समझ लीजिए कि आप बड़े भाग्यवान हैं जो आपको ये तनाव मिल रहा है, आपको ये चैलेंज मिल रहा है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने कभी कुछ देखा ही नहीं जीवन में। तो अपनी समस्याओं को लिमिटेड रखने के अलावा समस्याओं के समाधान पर ध्यान दीजिए और उसमें जो आपके करीबी लोग हैं उनसे मदद लीजिए। तो चलिए भारत के संदर्भ में आंकड़े हम देखते हैं कौन-कौन से हैं। तो राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो के अनुसार भारत में हर चार मिनट पर एक व्यक्ति किसी न किसी कारण आत्महत्या कर रहा है, यानी प्रतिदिन मतलब प्रति घंटे पंद्रह लोगों की डेथ हो रही है। आप समझ रहे हैं कितनी बड़ी घटना है ये। अवसाद का वैश्विक आंकड़ा हम बात करें तो भारत में पंद्रह से उनतीस आयु के युवकों में मौत की दूसरे सबसे बड़ी वजह क्या है? आत्महत्या। जबकि आत्महत्या की सबसे बड़ी वजह क्या है? अवसाद है, डिप्रेशन है। यहाँ पर हम देखेंगे पूरे पश्चिमी प्रशांत महासागरीय क्षेत्र में दस दशमलव दो परसेंट, तेरह दशमलव दो परसेंट दक्षिण पूर्वी एशिया में, पंद्रह दशमलव दो परसेंट यूरोप में, नौ दशमलव आठ परसेंट अमेरिका में, सात दशमलव आठ परसेंट अफ्रीका में, तीन दशमलव नौ परसेंट पूर्वी मध्य मध्य पूर्वी एशिया में। ये सारे जो है ये आंकड़े दिखाते हैं। अब जो है हम किस प्रकार से इन जो टॉपिक है इन चीज़ों पर कैसे हम जो है कमी ला सकते हैं, यानी कि सामाजिक मूल्यों में परिवर्तन से अवसाद आत्महत्या में कमी की जा सकती है। संयुक्त परिवार प्रथा ने पुनः वापसी नहीं की तो कम से कम फ़ोन कॉल के माध्यम से तथा समय समय पर परिवार के साथ समय अवश्य बिताएं। होली, दिवाली, ईद, क्रिसमस जो भी आपके त्यौहार हों उस पर ज़रूर घर वालों से मिलें, उनसे बात करें। घर वाले नहीं हैं तो आसपास जो दोस्त रहते हैं उनसे मिलें, उनसे अपनी समस्याएं बताएं, उनकी समस्याएं सुनें। इससे क्या होता है कि आपके, आपको लगता है ना कि आपकी समस्या बड़ी समस्या है, वो समझ में आएगा कि सामने वाले की समस्या आपसे भी बड़ी है। तो समस्याओं के समाधान में अपने और दूसरों के सहयोग करें, बड़ों का सम्मान दें तथा उनके अनुभव और विचार को सीखने का प्रयास करें। सबसे बड़ी समस्या आज के युवा वर्ग में है कि वो क्या करता है, उसको लगता है कि मैंने बहुत कुछ जान लिया है, हम मैं आईएएस बन गया तो मैं बहुत बड़ा तोप हो गया हूँ। लेकिन तुम अपने बाप से ज़्यादा नहीं अनुभव है तुम्हारे पास, ना ही तुम्हारे जो कोई चाचा होंगे या तुम्हारे कोई अन्य लोग होंगे, तो उनसे ज़्यादा अनुभव दुनिया में सबसे बड़ी चीज़ होती है जो हर व्यक्ति को सीखने के लिए प्रेरित करती है। तो या अपने अनुभवों से सीखने से अच्छा है कि दूसरों के अनुभवों से सीखें। तो जितने भी आपसे बड़े हैं उम्र में, आप हमेशा ध्यान रखिएगा कि वो आपसे ज़्यादा ही जानते हैं। हो सकता है कि आपके फील्ड में ना जानते हों, लेकिन जीवन का अनुभव उनका बहुत बड़ा है। स्वयं को अकेलेपन से दूर रखें, रिश्तेदारों मित्रों से अपनी समस्याओं को साझा करें, समय-समय पर उनसे मिलें और अपनी जो सहमति असहमति है, देखिए झगड़ा ये सारी चीज़ें बहुत सारे दोस्त मित्रों में होती रहती है, लोग एक दूसरे से संबंध खत्म कर देते हैं। होती क्या है कि समस्याएं किस कहाँ नहीं होती। एक परिवार में माँ बाप से झगड़ा होता है, आप देखते हैं अपने भाई से आप झगड़ा कर लेते हैं, तो ये सारे झगड़े, ये सारी चीज़ें ये होनी रह, होती रहनी चाहिए, जिससे ये पता चलेगा कि आपका प्रेम और आपका सौहार्द क्या है। लेकिन उसको ले करके संबंध खत्म करना ये एक बड़ी समस्या है। तो भारत त्योहारों का देश है, आपको पता ही है।
त्यौहार खुशियों की बांटने का एक बहुत बड़ा माध्यम है। अतः भारतीय सभ्यता व संस्कृति में पुनः वापसी कर जीवन में आनंद की वापसी करें। योग जो कि प्राचीन परंपरा का एक हिस्सा रहा है, उसे अपनी दिनचर्या में लाएँ लाएँ, फिटनेस आदि जो है उस पर जोर दें। अब इस दिशा में किन किन प्रयासों की आवश्यकता है, तो सरकार द्वारा किए गए प्रयास हमने देखे इससे पहले। तो वर्ष उन्नीस सौ बयासी में मानसिक रोग से निपटने के लिए देश में मानसिक देखभाल के आधारभूत ढांचे के विकास को ध्यान में रखते हुए विकास को ध्यान में रखते हुए राष्ट्रीय मानसिक स्वास्थ्य कार्यक्रम की शुरुआत की गई। उसके बाद 2017 में मानसिक स्वास्थ्य देखभाल अधिनियम 2017 सरकार द्वारा लाया गया ताकि मानसिक स्वास्थ्य सेवाओं को मजबूत किया जा सके। अन्य प्रयास में हम देखेंगे सरकार ने मानसिक स्वास्थ्य प्रोग्राम के लिए राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन गैर संचारी रोगों के लिए फ्लेक्सी पूल के अंतर्गत शामिल किया है। मानसिक विकास से पीड़ित लोगों की पूर्व जांच और उनके इलाज के लिए जिला मानसिक स्वास्थ्य कार्यक्रम के विभिन्न निवारक गतिविधियों को शामिल किया गया है, जिसमें स्कूल मानसिक स्वास्थ्य सेवाएं, कॉलेज परामर्श सेवाएं, कार्यस्थल पर तनाव कम करने और आत्महत्या रोकथाम सेवाएं शामिल हैं। इसके लिए कुछ सुझाव भी आप दे सकते हैं कि वैश्विक महामारी कोविड नाइन्टीन के दौर में इस देश में मानसिक स्वास्थ्य से संबंधित समस्या लगातार वृद्धि हो रही है। लोग अकेलापन, एक दूसरे से विलगाव और भी बढ़ गया है। ऐसे में आवश्यक है कि इसके निपटने के लिए उपयुक्त क्षमताओं का विकास किया जाए और संसाधनों की वृद्धि की जाए। दोस्तों, यदि प्रिंट, इलेक्ट्रॉनिक और सोशल मीडिया ऐसे मानसिक रोगग्रस्त लोगों की समस्याओं के संवेदनशील ढंग से उठाएं तो निश्चय ही समाज में उपेक्षावादी रवैया कम होगा और संवेदनशीलता में वृद्धि होगी। स्वास्थ्य देखभाल राज्य सूची का विषय है और इसलिए इसकी चुनौती से निपटने के लिए राज्य और केंद्र के मध्य जो है उचित समन्वय की बात की जानी चाहिए। व्यक्तिगत स्तर पर पौष्टिक आहार मानसिक व शारीरिक कार्य क्षमता में वृद्धि करेगा। एक पुरानी कहावत है, जैसा खाए अन्न वैसा होवे मन। तो भोजन में ज़रूरी पोषक तत्वों के न होने से अवसाद की स्थिति और बिगड़ जाती है। यही आहार अवसाद को ठीक करने में अति सहायक है। सीरोटोनिन को फील गुड हार्मोन कहते हैं, जो आपके मन को अच्छा रखता है और अच्छी नींद में सहायक होता है। दोस्तों, आज टेक्नोलॉजी के कारण जो संवेदनहीनता की स्थिति उत्पन्न हुई है, उस खाई को पाटना होगा। जीवन में सफलता या विफलता से ज़्यादा ज़रूरी है सकारात्मक सोच और संघर्ष का जज्बा। जीवन की परीक्षा में सफल हो या न हो, पर एक सफल जीवन जीना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, आपको पता होगा कि राष्ट्रपति कैनेडी ने इस कथन से में झलकती है ये बात कि जीवन ने हमारे लिए क्या किया है की जगह यह सोचना चाहिए अधिक सही है कि तर्क संगत है कि हमने जीवन को क्या दिया है। तो शायद अवसाद को हम हरा सकें और जीवन को जिता सकें। दोस्तों, इस कोटेशन के साथ जो है कुछ निष्कर्ष हैं। हमारी भारतीय सभ्यता संस्कृति का विकास इस प्रकार हुआ है कि यहाँ अवसाद जैसी समस्या के लिए कोई जगह नहीं है। हमारे सामाजिक मूल्यों में हमें केवल खुशियाँ और गम बांटना सिखाया है। दादा दादी, नाना नानी, चाचा चाची, भैया भाभी और भरे पूरे परिवार में अवसाद के लिए कोई जगह नहीं है। अतः अवसाद व आत्महत्या की समस्या का मात्र एक समाधान है, पुनः भारतीय सामाजिक मूल्यों की ओर लौटा जाए और हमारी जो पारंपरिक समस्या, जो हमारी जो स्ट्रेंथ स्ट्रेंथ है उसको बनाए रखा जाए। तो दोस्तों ये रही पूरी <laughs> क्लास और आशा करता हूँ कि आप लोगों को अच्छा लगा होगा। तो मिलते हैं हम लोग अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, व्यस्त रहिए।